नीट पेपर लीग के बाद मचे घमासान की, मेडिकल इंटरेंस टेस्ट, नीट इक्सदाम में धानली के बाद अपकेंद्री जाच अजेंसी, CBI जाच में जुट गई है स्टेट पुलिस ने जाच अपने हाथों में लेने के बाद, CBI तमाम पहलों को ध्यान में रखकर जाच कर रही है CBI की एक टीम वकायदा बिहार की राजधानी पटना में मौझूद है, जबकि दूसरी टीम गुश्रात के गौधरा में है पटना में CBI बेहार पुलिस की ईयोग से भी सबूत ले चुकी है और सभी आरोपियों को गरफतार कर पुस्ताच की रणीती पर काम कर रही है हलाकि पटना में पेपर लीग के सरगना संजीव मुख्या की गरफतारी पर पटना की सिवल कोट ने रोक लगा दी है लेकिन उसे गरफतार करने के लिए CBI दूसरे आप्शन पर काम कर रही है CBI हर हाल में पेपर लीग के तह तक जाने की कोशिश कर रही है हम CBI जाच की तमाम पहले उपर बात करेंगे लेकिन उससे पहले ये रिपोर्ट लिए घर, ट्रंक या एक्जाम सेंटर कहा लीग हुआ नीट का पेपर CBI की जाच में खुलेंगे कई राज एहम्दाबाद से पेपर कैसे पहुँचा हजारी बाग पटना हजारी बाग देव घर धांधली के कितने एपिसेंटर शिकंजे में कई गुनहगार पेपर लिक के कितने किरदाब पेपर लिक का चैप्टर, CBI सोजाएगी मैटर देश भर में लगातार नीट पेपर लिक मामले को लेकर हंगामा मचा हुआ है इजेंसिया इस मामले की जाच में लगी हुई है इस बीच नीट पेपर लीक मामले में जहारखन का हजारी बाग जिला चर्चा में आ गया है E.O.U की टीम मामले की जाच करने के लिए हजारी बाग के O.S.S. स्कूल में पहुची थी जहां हैरान कर देने वाले खुलासे हुए है इन खुलासों का जिक्र हम आगे करेंगे लेकिन उससे पहले जान लीजिए कि नीट का पेपर लीक होने से पहले कैसे और कहा कहा तक पहुचा एहमदाबाद से पेपर निकला, राची पहुचा, राची से हजारी बाग कुरियर आफिस पहुचा और फिर वहाँ से स्टेट बैंक पहुच गया, स्टेट बैंक से एकजाम सेंटर पहुचा जिसका जिकर भी हमने किया, जिसका नंबर का हमने जिकर किया, या फिर बैंक से निकल कर, स्ट्रॉंग रूम से निकल कर, जब ये स्कूल के सेंटर पर जा रहा था, उस भी चीसे गायब किया गया, ये बहुत बड़ा महत्यपुर्न सवाल है जिसके बाद कई सवाल खड़े हो रहे हैं कि आखिर निट का पेपर कहां और किस जगह पर लीक हुआ, सिलसलेवार तरीके से नजर डाले तो जाच एजिंस्या पता लगा रही है कि निट का पेपर या तो कुरियर आफिस और बैंक के बीच लीक हुआ, या इसकूल और बैं बैंक के बीच में ही भेरा भेरी हुई, सवाल ये भी कि चार किलोमेटर का सफ़र तै करने में डेड़ घंटे क्यो लग गए, पेपर लीक को लेकर कई सवाल उठने के बाद अब Oasis स्कूल प्रबंधन पर शक गहरा गया है, जिसको लेकर कई आशंका जताय जा रही है, पहल इन्टर थे, शक गहराने की दूसरी वज़ा, Oasis स्कूल के वाइस प्रिंसिपल सुप्रेटिंडेंट थे, शक गहराने की तीसरी वज़ा, एक प्रोफेसर को सेंटर पर अब्जर्वर बनाया गया था, उसे किसने निर्गत कराया, और क्या बगएर जाच के ही उसे ये केंदर निर्गत किये गया, और क्या इन केंदर के माध्यम से ये जो ऑनलाइन परिक्षा केंदर होते हैं, जो सेंटर्स होते हैं, क्या इसकी आड़ में वो अपने धंधे को लगातार आगे बढ़ा रहा है, EOU की टीम ने स्कूल में प्रशनपत्र के शील्ड पैकिट के अपोजिट एंड यानि नीचे के हिस्से में छेड़ छाड़ पाई है जिसके बार अब CBI ये पता लगाएगी कि एक्जेक्ट किस जगह पर पेपर के बंडल से छेड़ छाड़ की गई क्योंकि प्रशनपत्र नौ बकसे में रखे हुए थे एक बकसे में प्रशनपत्र के तीन बंडल थे एक बंडल में 24 प्रशनपत्र होते हैं नौवे बकसे के एक बंडल से बुकलेट निकाली गई बुकलेट एक लिफाफे में थी जिसे कैंची से काटा गया बुकलेट दोबारा रखकर लिफाफे को चिपकाया गया परीक्ष सेंटर में एक लड़की को बुकलेट मिली थी लड़की ने बताया कि लिफाफा फटा हुआ मिला इसी नमबर की जली हुई बुकलेट पटना में मिली जिस बुकलेट की बात निकल कर सामने आई जिस बुकलेट की तस्वीर आप अपने टेलिविजन स्क्रीन पर बार बार देख रहे हैं, जिसे जलाया गया था, उसे इसी अपार्टमेंट के फ्लैट संख्या 202 में अमित आनंद ने जला दिया था और उस जले हुए बुकलेट को भी पुलिस ने जब्त कर लिया है और इन पेपर लीक का जाल पांच राज्यों में पहला हुआ है, जिसमें बिहार, जारखंड, उत्तरप्रदेश, गुजरात और महराश्ट शामिल है। सभी राज्यों में CBI ने केस अपने हाथ में ले लिया है और बारेकी से पेपर लीक के हर पहलू को खंगाल रही है। उमीद की जा रही है कि जल्दी छात्रों के भविश्य से खिलवार करने वाली बड़ी मचलिया कानून के शिकंजे में होगी। ब्योर रिपोर्ट, इंडिया न्यूज। और चलिए अब आपको ग्रैफिक्स के जरी एक बार समझाते हैं कि कैसे कैसे पेपर लीक फामला जो है वो अब CBI जाज कर रही है और क्या-क्या अभी तक चीजे सामने आई हैं वो आपको ग्रैफिक्स के जरी हम समझा रहे हैं। अब सब्जेक्ट एक्सपर्ट की मदद से, एक्सपर्ट से बात करके सवालों का बैंक जो है वो तयार करना पेपर जो है वो कैसे कराता है NTA, वो सबसे पहले हम आपको समझा रहे हैं। तयार किये हुए सभी पेपरों को जाच के बाद final paper बनकर तयार होता है जाच के बाद final paper बनकर तयार होता है पेपर कैसे कराता है NTA online और offline परिक्षाओं का आयोजन कराया जाता है NTA की तरफ से जिसकी सारी जमेदारी NTA की होती है CBT mode में personal server पर paper lock करके रखा जाता है personal server पर paper lock होता है offline mode में exam कराने के लिए company को tender दिया जाता है सुरक्षा की जमेदारी hire की गई company की होती है यानि कि ठीक से paper हो किसी तरह का कोई paper leak ना हो इसकी जमेदारी जो है वो company को दी जाती है exam से पहले अलग-अलग center के strong room में paper जो है वो रखा जाता है अलग-अलग strong room बनाया जाते है centers के आसपास strong room में किसी भी व्यक्ति का प्रवेश जो है वो बर्चित होता है किसी को भी अंदर जाना इलाओ नहीं होता strong room में हमेशा seal करके paper रखा जाता है paper जो है वो seal रहता है लेकिन जो बिहार से मामला सामने आया जिसमें bank से paper center तक जब paper पहुचा तो वो seal नहीं था उसका seal तूटा हुआ था परिक्षा अधिकारी की मौझूदगी में strong room में paper का भित्रन होता है परिक्षा अधिकारी जो है वो वहाँ पर मौझूद होता है subject expert की मदद से paper तयार करवाना NTA का क्या क्या काम है वो हम आपको बता रहे हैं experts से बात करके सवालों का bank तयार करना तमाम experts होते हैं उनसे बात की जाती है और फिर सवालों का bank तयार किया जाता है तयारी के लिए सभी पेपरों की जो development है वो कमेटी जो है वो तयार की जाती है जाच के बाद final paper बनकर तयार होता है online और offline परिक्षाओं का आयूजन कराया जाता है और इसके साथ ही आपको बता दे की CBT mode में personal server पर paper locker के रखा जाता है इस पर जादा जानकारी के सास के लिए हमारे साथ तमाम समवादाता जुडगा है रितेश मिश्रा पतना से लाइफ जुडगा है प्रतमेश हमारे साथ मुंबई से लाइफ जुडगा है जयेश तोनी जो है'M":- सबसे पहले रितेश में आपसे शुरू करना चाहूंगी क्योंकि में सेंटर आफ दा अट्रेक्शन जो है वो उस वक्त बिहार बना हुआ है हलाकि गुजरात का जो सेंटर है गौधरा वहां पर भी CBI जाच कर रही है जिसने अभी तक इस पूरे पेपर में मामले की जाच की है कई सारे सबूत उतने इकठा की है तो आज CBI की चार सदस्य टीम जो दिल्ली से पठना पहुची है वो EOU का रहाले पहुची वहाँ ADG है EOU के नईर हस्नान का उनके साथ उनकी मीटिंग हुई इसके अलावा जो DIG है मानोजीर सिंग धिलो उनके साथ उनके मीटिंग हुई पठना एस पिराजीव मिस्वाभी उस मीटिंग में मौजूद है और SHO शास्ती नगर जिसने सबसे पहले इस मामले को क्रैक किया था जिसमें सबसे पहले यादविंदू को गिरफतार किया था तो SHO शास्ती नगर के SHO अमर कुमार भी इस मीटिंग में मौजूद है और मीटिंग का मक्तद ये था कि अब तक जो भी जाच हुई है वो किस तरह से हुई है क्या कुछ सबूत पाय गया है कहां और काम करने की जरूरत है और इसको लेकर अब CBI आगे बढ़ चली है जो हमारे सोर से जह चाहे यो यू के अंदर हो या पट्टा में जो CBI कारियाल है उसके अंदर है उनका साफ तरपे कहना है कि CBI काफी देजी से इंवेस्टिकेट कर रही है उसके अधिकारी जो है वो 24-24 घंटा काम कर रहे है इसी बार से अंदर जा लगाया जा पट्टा है कि CBI ने कितनी गंभीरता इससे इसकोरे मामले को लिया है और सीन रिक्रियेशन हो रहा है फिर से उन तमाम जगों पर CBI की टीम पहुंची है जहां पर पहले पट्टना पुलिस पहुंची थी इयो यूटी टीम पहुंची थी उन तमाम जगों पर जहां वो पट्टना का अपार्टमेंट हो जहां से अमित अनंद ने पेपर जलाया था या सिकंदर या अगवेंदू का हो आवास या लवन प्ले स्कूल हो इन तमाम जगों पर तो पुलिस पहुंची रही है जिन सेंटर से परिक्षारती की गिरफतारी हुई वहां भी पहुंची है CBI की टीम इसके अलावा CBI की टीम नवादा पहुंची है इसके अलावा CBI की टीम हजारी बाग पहुंची है इसके अलावा CBI की टीम राची पहुंची है जाएश आपके पास क्या जानकारी है गौधरा से क्या कुछ हांसल हुआ CBI की टीम को जी बिल्कुल मैं आपको बटा दूगी गौधरा में जो भी मामला दर्ज हुआ था पांच लोगों की गिरफतारी होई थी दो करोड तीस लाख रूपे के चेक बरामत किये गए थे साथ लाख रूपे नगत बरामत किये थे वो सारी चीजे जो भी सबूट थे गुजरात पोलिस के पास वो सारे सबूट और पूरा केस जो है वो CBI को कल ही हैंड ओवर करवाया गया था कल देर राद तक ये प्रोसीजर चलिती और आज CBI की टीम ने जो गुजराती में केस पेपर्स थे उसको ट्रांसलेट करने की सुरवारती है आज पूरे दिन यही चला है जितने भी स्टेटमेंट्स रेकॉर्ड किया गये थे जितने भी F.I.R. की कॉपी थी जो भी पंचनामा था और जितने भी लोगों के बयान लिये गये थे उन सारे चीजों को अब CBI अंग्रेजी में ट्रांसपर कर रही है ताकि जो भी साक्ष इसके अंदर सामिल है वो अच्छे से उनको समझ में आ सके साथी टीम के द्वारा जो इन्वेरिस्टिकेशन ओफिसर रहे है उनसे पूछताज भी की जा रही है सारी चीजों की जानकारी जुटाई जा रही है ये भी जानने की कोशिश की जा रही है कि जो गिरफ्तारी होने के बाद जो आगे जांच बढ़नी चाहिए वो क्यों नहीं बढ़ी है और नहीं बढ़ी है तो इसके पीछे का कारण क्या है कारण ये बताय जा रहा है कि NTE की तरफ से स्टुलेंट्स के एड्रेस और डीटेल्स प्रोवाइट नहीं करवाए गए तो जांच आगे नहीं बढ़ पाई है यही वाज़े है कॉट ने भी जो आरोपियों के जमानत रहे दिये थे इसले दिनों अब ये भी कोशिश कर रहे है पूरा जो मामला है वो उसी समय सामने आया था जिस समय ये एक्जाम्स हो रहे थे और उसी दिन ये मामला पूरा पकड़ा गया ठीक है आपके पास जैश आएंगे प्रतमेश मुमई से हमारे साथ बने हुए है प्रतमेश लातूर से एक प्रिंसिपल की गरफतारी होना साथ एक प्रोफेसर की गरफतारी जो है वो की गई है पूस्ताच में अभी तक क्या सामने निकल कर आया है जी अभी तक महाराष्टा में अगर देखा जाए तो लातूर से जब नांदेड एटीएस ने जब अब जाज करना शुरू किया तब वहां से ऐसा निकल के सामने आए लातूर से कुछ जो शिक्षक है वो इस धनली में शामिल है उसके बाद जलील पठान और संजेज जादव इन दो शिक्षक को यहां वहां पर अरेस्ट किया गया जिसके बाद अगर देखा जाए तो अभी वी जो जाज है वो शुरू है लगातार जो एक के बाद एक कडिय है वो निकल के आ रही है जब जब ATS जाज कर रही थी उनके घर पे छापे मारी हुए तब वहां से जो शुरूरंट के ID काड्स है नीट के ID काड्स वो बरामत हुए अभी पिलाल जो वाटसप के जो चैट्स है वो खंगा ले जा रहे क्योंकि वही से ही चैट्स हुए है और पैसे लिये गये है अईसी बात निकल के आ रहे है तो पैसे दिये गये थे इन सब जो पेपर legitimately करने के लिए है ऐसी बात निकल के आती है अभी जो है यह वाटसप के चैटS खंगा ले जा रहे है यह पैसे कहां से किस अकउंट से चले एक पहलो की जांच की लिस्त तयार की गई है जिससे इस किस से जुड़ी कोई भी एविडेंस रहना चाहे उतरप्रदेश के रहने वाले एक शात्र से CBI ने पूस्ता अचकी है हलाकि बाद में उसे छोड़ दिया क्या दिली से देखे हमारे से होगी जापेद किरपो अब तक की जांच में ये जानकारी मिली है अगर एजनसी के सूटरों की माने तो जो स्टेट पोलिस है जो इस नीट और यूजी धोकादरी मामले में जो पूरा इन्विस्टिगेशन कर रही थी तकरीबन नौ फोन को जब्द किया गया था जिसमें से बताया गया है कि उनके डाटा को डिलीट कर दिया गया है और अब जो नौ फोन है इसको एजनसी ने सी एफसल यानि कि सेंटरल फॉरेंसिक साइंस लेवार्टिस में इस फोन को भेजा गया जिससे कि डाटा को रिकवर किया जा सके इस डाटा में अगर सूतरों की माने तो कई ऐसे बड़े एविडेंस हो सकते हैं जिसमें पेपर लीक के लावा कौन-कौन कैंडिडेट है कैसे सेटिंग की गई और किस तरीके से पूरा ये जो एक इंपोर्टेंट है तो फिलाल एक तरफ CFSL के से रिपोर्ड का इंतजार है कि इससे डाटा रिकवर हो वही दूसरी तरफ CBI के सुतों के वाले से खबर है कि उत्तरपरदेश के कुशी नगर के रहने वाले एक लड़के से जो की कैंडिडेट है उससे पूस्ताज की गई है CBI एजनसी के दोरा और उसके बाद करीब 6 से 7 घंटे की पूस्ताज के बाद उस लड़के को फिर छोड़ दिया गया इस पूरे मामले में जहां एक तरफ पूरे देश में बावाल मचावा और पॉलिटिकल कही ना कही अब एक्टिविटी शुरू हो गई है लगातार परदशन हो रहा है तो वैसे में दूसी तरफ CBI इस पूरे मामले को इन्विस्टिगेट करने में जुट गई और कई टीमें बनाई गई है कई स्पेशल टीम बनी है जो इस पूरे मामले को जांच कर दी है इसमें राजसान, गुझरात, बिहार और जारकन भी शामिल है क्योंकि हम आपको बता दे कि जो जारकन के देवघर से चुन्नू सिंग नाम के एक शक्स को गिरफकार गया था जिसके घर से एक डैरी मिली है और डैरी में चिंटू नाम के एक शक्स का जिकर है और जो वहाँ पर हैंडरेटिंग जो लिंदिन की है जो जानकारी मिली है वो पूरी तरीके से हैंडरेटिंग ऐसी लिखी गई जिससे समझना मुश्किल है इसको भी समझने की कोशिश की जारी है और यह साफ लग रहा है कि किस तरीके से पूरा धोकादरी को एक establish किया गया उसके बाद लाखों बच्चों के साथ खिलवार किया गया और इसमें जो जो नाम सामने आ रहे कुछ लोगों के गिरफतारी हुई है उसको लेकर CBI एक पूरी लंबी list तयार कर चुकी है और अपनी एक line action जो है investigation का वो उन्होंने तयार कर लिया और CBI के तरफ से ये जानकारी है कि जल्द कई और raid हो सकती है कुछ और लोगों से भी पूस्ताज हो सकती है और कुछ लोगों को हिरासत में भी लिया जा सकता है इंडिया नियूस का नीट परिक्षा पेपर लीक मामले में बड़ा खुलासा सुत्रों के हवाले से इंडिया नियूस बताएगा कि परिक्षा माफियाओं ने परिक्षार्थियों के सामने चार तरह के option दिये थे option first परिक्षा से पहले question के साथ answer option second scholar बैटना option third center arrange करवाना fourth option में ताकि जिस सवालों के answer मालूम ना हो उसे exam के बाद भरवाना यानि कि जिस वक्त आप exam दे रहे हैं उस वक्त इसे छोड़ दीजे लेकिन बात में उसका answer जो है वो fill कर दिया जाएगा तो ये options जो है वो दिये गए थे अब प्रस्णपत्र लीक मामले की पूरी जांच CBI ने अपने हाथ में ले लिया है और काफी तेजी से investigation को आगे बढ़ा रही है और CBI की कई सारी team इस वक्त बिहार में है अभी देखिए मौजूद है हम पटना के CBI office के ठीक बाहर और यहां भी जो team पहुंची है दिल्ली से वो यहां पर पहुंची हुई है और उसने कई एहम जानकारिया उसने इकठा किया है इसके अलावा जहारखन में भी कई सारी जो team से CBI की वो वहां पर पहुंची हुई ह इन्वेस्टिगेट कर रही हैं लेकिन इंडिया न्यूज़ देश का पहला चैनल सबसे पहले हमने बताया था कि पेपर लीक मामले में हजारी बाग कनेक्शन क्या है और देखिए जब यो इन्वेस्टिगेट किया तो हजारी बाग का कनेक्शन किस तरीके से बेनकाब ओएसी से स्कूल का नाम सामने आया और जिस बुकलेट संक्या 613-648 की बात आती है जिसे जला दिया गया था जिसे अमित आनंद ने पटना के एजी कॉलनी आवास पर जलाया था वो एसी ओएसी से स्कूल जो हजारी बाग में है जहां पर नीट का सेंटर था वहां से गायब ह पर जो है वो सॉलवर गैंक के पास कैसे पहुंचा और सवाल ये भी है कि बड़ी ही फुल प्रूफ प्लैनिंग होती है और उसके तहत जो प्रस्नपत्र होता है जो एंसर शीट होती है उसे काफी चाक चौबन सुरक्षा व्वस्था में सेंटर्स पर पहुंचाया जाता है बैंक में बकायदा है स्ट्रॉंग रूम में रखा जाता है तो इस्ट्रॉंग रूम से जब ये ट्रांस्पोर्टेशन के लिए लाया गया तब ये गायब हुआ या बैंक से निकल कर जब केंदर के लिए जा रहा था उस बीच इसे गायर किया गया ये बहुत बड़ा महत्पुर्ण सवाल है और इसके जवाब तला से जाने बहुत जरूरी है हलाकि CBI एक बार फिर से पूरे मामले को जहां तक investigation को EOU ने आगे बढ़ाया है CBI उसे फिर से recreate कर रही है scene recreation इसे कहते हैं और उसी जान्च को आगे बढ़ा रही है और कई एहम जो साक्षे हैं CBI को मिले हैं अब देखने वाली बात होती है कि CBI कितनी जल्दी इस जान्च को पूरा करती है कितनी जल्दी छात्रों को नयाय मिलता है और कब जो गुनहगार है जो solver सरगना है वो सलाकों के पीछे जाते हैं अभिशेक के साथ रिते